नमस्कार किसान भाइयों, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Singh agriculture में। तो किसान भाइयों, आज हम आए हैं अपने ये खुद के मटर के खेत में। तो आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि मटर में इस समय कौन सी स्प्रे करनी है और जैसे कि आपकी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा निकल सके। ये वैरायटी जो है उदय काशी वैरायटी है, जो कि पैंसठ दिन की वैरायटी है। पैंसठ दिन में तैयार होकर ये टूट जाती है। फ़िलहाल ये बीस अक्टूबर की बुआई है जी। बीस अक्टूबर को ये मटर की फसल बोई गई थी। भाइयों, इसमें इस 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 अवस्था में जब ये मटर इस अवस्था में आ जाता है, देखिए फूल लगभग बन चुका है, कहीं कहीं पर पत्ता भी बनना शुरू हो गया, यानी कि जिसे मटर की फली बनना, ये देखिए ये बनना शुरू हो चुका है। तो इस स्टेज में आप देखते रहिए अपने खेत में चक्कर मार के कि आपका मटर पोषण की दृष्टि से तो अब इसमें किसी भी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने इसमें एक चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना है कि इसमें हमें फंगस का और कीट का उसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस अवस्था पर जहाँ पर अभी तो ये देखिए सूखा हुआ खेत है, अगर बारिश होती है आपके एरिए में या पानी लगा हुआ खेत हो तो उसमें फंगस का अटैक आने के भी चांस रहते हैं। तो इसको आपको बहुत ही केयर करनी है इस चीज़ की। तो देखिए देखिए किसान भाइयों, मेरे खेत में मटर के बहुत ही अच्छे फूल आए हुए हैं। इतनी भारी तादाद में फूल आने के लिए मैंने जिन जिन स्प्रेस का इस्तेमाल किया है उनके बारे में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल का आइकन ज़रूर दबाइए ताकि लेटेस्ट खेती से जुड़ी हुई वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मटर की बुआई हमने जो है सूखे खेत में की है, मेड़े बनाकर नहीं की है, जैसा कि आम प्रचलन है। ये हमने गन्ने के ऊपर इसकी बुआई की है। गन्ना बोने के एक दिन बाद पाटा लगा के उसके ऊपर ड्रिल से जैसे गेहूं की बुआई करते हैं वैसे हमने इसमें बुआई कर दी है। तो ये सामने है मटर, इसमें बिल्कुल किसी तरह का कोई पानी नहीं दिया गया, ना छिड़काव विधि से, ना स्प्रिंकल स्प्रिंकल विधि से और ना ही फवारे से, क्योंकि मटर लगाने से पहले हमने पलेवा कर लिया था खेत में, नमी बहुत बहुत अच्छी थी, तो उससे जो है आपके मटर जो है बहुत ही अच्छे चलते हुए आ रहे हैं। और फूलों की तादाद इस समय बहुत अच्छी हुई क्योंकि हमने पूरा पोषण का ध्यान रखा है। तो हम आज आपको बताएंगे कि इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व जो हैं और कौन-कौन सी स्प्रे जो हमने अभी तक इसमें की हैं। तो ज़्यादा लंबी बात ना करते हुए सबसे पहले तो मैं इस स्टेज की बात बताता हूँ कि इस स्टेज पर हमने जो है आज से ये मटर लगभग 20 अक्टूबर के बोए हुए हैं। तो 20 अक्टूबर से लेकर आज की तारीख है 28 नवंबर। तो ये मटर एक महीने और आठ दिन के हो चुके हैं और इसमें पत्ता बनना शुरू हो चुका है। अब इस मटर में ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 दिन बाद इस मटर की तुड़ाई शुरू हो जाएगी। देखिए, ये पत्ता जो है, ये बनना अब शुरू हो चुका है खेत में। तो इसमें हमने, किसान भाइयों, इसमें जो है, हमने अधिक फूल लाने के लिए इसमें जो स्प्रे करी है उनके बारे में आपको मैं जानकारी दूँगा। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि मैं किसी भी कंपनी की एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा, ना मुझे कोई कंपनी इसके बाद लिए मुझे पे कर रही है। तो आप जो है किसी भी दूसरी कंपनी का वो प्रोडक्ट ले सकते हैं। तो हमने जो है यूज़ किया था इसमें फूल जब आने की स्टेज शुरू हुई थी, जब फूल आने की शुरुआत होती है, तब हमने जो है इसमें एरिस कंपनी का एग्रोमिन गोल्ड एक एमएल प्रति लीटर पानी के हिसाब से, एक एमएल प्रति लीटर पानी में उसका घोल बनाकर और साथ में ज़ीरो बावन चौंतीस उसकी हमने 400 ग्राम मात्रा एक एकड़ में इसकी यूज़ की थी। तो उससे इतना बेहतरीन रिज़ल्ट है कि आप सामने देख ही सकते हैं कि खेत जो है बिल्कुल पूरी तरह से भरा हुआ है। और इसकी पैदावार की बात की जाए तो इस खेत में से मुझे लगभग 40 से 45 क्विंटल एक एकड़ में मटर की पैदावार मिलने की संभावना है। किसान भाइयों, मैं आपको दिखाने के लिए ये सुबह के टाइम पे आया हूँ खेत पे कि कैसे बिना पानी के materkikheti इतनी अच्छी हो सकती है। तो देखिए, ये, ये उत्तर प्रदेश के जो उत्तरांचल के साथ वाले क्षेत्र है, वहाँ पर ओस बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो ये देखिए, ये ये देखिए, मेरा हाथ बिल्कुल गीला हो गया। ये देखिए, इतना पानी भगवान खुद ही दे देते हैं तो मटर में पानी की आवश्यकता ही नहीं होती। इस समय बिल्कुल कोहरा चारों तरफ फैला हुआ है। ये सब पानी का ही काम करता है।